Hello friends, LGR study के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम Home Science कहे तो गृह विज्ञान का क्लास करने वाले हैं और आपके बुक का फर्स्ट चैप्टर जो है शिशुओं की जानकारी जीरो से तीन वर्ष, यानी कि इस चैप्टर में हम जीरो से तीन वर्ष के बच्चे के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे और इसके किस किस Topic पर आज हम चर्चा करने वाले हैं ये हम आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले आपको ये बता दें कि कुछ Topic पर हम पिछले क्लास में भी चर्चा कर चुके हैं। तो आइए सबसे पहले Topic जान लेते हैं कि आज का Topic कौन-कौन सा होने वाला है। जैसा कि आप सबसे पहला देख रहे होंगे कि शारीरिक विकास, शिशुओं का शारीरिक विकास किस प्रकार से होता है, किसके कारण इसके विकास में स्थिरता आती है। और दूसरा जो आप लोग देख रहे होंगे शारीरिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक, शारीरिक विकास को कौन-कौन सी चीज़ प्रभावित करते हैं, इन सब बातों को हम जानेंगे। थर्ड नंबर जो आपको दिख रहा होगा दांत, दांत के बारे में भी हम जानेंगे, इसके कितने प्रकार होते हैं, किस किस अवस्था में किस किस दांत का निर्माण होता है, इन पर हम चर्चा करेंगे। और सबसे लास्ट जो है मांसपेशियों का विकास, ये भी हम जानेंगे कि मांसपेशियों का विकास कैसे होता है और मांसपेशियों के विकास नहीं होने पर किस प्रकार की कठिनाइयाँ आती है। तो आइए शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले हम आपको यही कहना चाहेंगे कि वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि सभी स्टूडेंट्स इसका फ़ायदा उठा सके। और ये क्लास आपको कैसा लगा ये आप हमको कमेंट सेक्शन के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। आइए क्लास को शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप लोग सबसे फर्स्ट देख रहे होंगे कि शारीरिक विकास, शारीरिक विकास में हम बात करेंगे सबसे पहले सिर के अनुपातिक विकास का। तो आपको बता दें जन्म के समय बच्चे का जो सिर होता है पूरे शरीर का पच्चीस प्रतिशत भाग इसका लंबाई होता है, यानी कि एक बट्टा चार भाग इसका लंबाई होता है। वैसे चालीस सेंटीमीटर जो है बच्चे का लंबाई होता है जन्म के समय, तो इसमें से दस सेंटीमीटर सिर का लंबाई होता है। ये आपको जानकारी याद रखनी है। दूसरी बात करें तो सिर का विकास वयस्क में जो है वो दस प्रतिशत होता है। जब वयस्क हो जाते हैं व्यक्ति तो उस समय दस प्रतिशत ही सिर का विकास होता है, किसके, पूरे शरीर की अपेक्षा। अब आइए आगे बात कर लेते हैं मांसपेशियों के विकास की। इसकी चर्चा हम आगे करेंगे, लेकिन थोड़ी सी जानकारी जान लेते हैं। मांसपेशियों की यदि विकास नहीं हो तो इससे क्या होता है, तो आपको बता दें कि मांसपेशियों के विकास नहीं होने पर शरीर में दुर्बलता आती है, बच्चों के शरीर में दुर्बलता आती है। और आगे बात कर लेते हैं हम दांत की, कि दांत कितने प्रकार के होते हैं और कब कब इसकी वृद्धि होती है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं गर्भकालीन अवस्था की तीसरी माह से पच्चीस वर्ष तक दांतों का जो है वो विकास होता है। अब आइए थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं इसके प्रकार की कि दांत जो है वो कितने प्रकार के होते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं अस्थायी दांत और अस्थायी दांत। अस्थायी दांत हमने पहले क्यों लिखा इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे।
लेकिन इससे पहले आप इसकी संख्या को देख लीजिए। अस्थायी दांतों की संख्या जो है वो 20 होती है और अस्थायी दांतों की संख्या कितनी होती है, 32 होती है। आपने जाना कि गर्भकालीन अवस्था यानी कि बच्चे जब गर्भ में होते हैं उसके तीन माह से यानी कि तीसरे माह से लेकर 25 वर्ष तक जो है बच्चे के दांत का विकास होता है। अस्थायी दांत और अस्थायी दांत की संख्या आप जान लिए हैं। अब बात कर लेते हैं कि इसकी वृद्धि कब कब होती है। तो 6 से 8 माह के बीच में जो है अस्थायी दांत का वृद्धि होता है। अस्थायी दांत उसे कहा जाता है जो जब बच्चे बड़े होते हैं तो वो सब दांत जो है टूट जाता है और दूसरे दांत वहाँ पर जन्म लेता है। अब अस्थायी दांत की बात करें तो ये कितने होते हैं, बत्तीस दांत होते हैं और ये छः वर्ष से निकलना शुरू हो जाता है। यानी कि ये दांत जब नष्ट होता है अस्थायी दांत, तब अस्थायी दांत का उत्पन्न होना शुरू हो जाता है और ये छः वर्ष से इसकी प्रक्रिया शुरू हो जाती है और 25 वर्ष तक चलती है। एक बात और हम आपको बता दें कि दांतों में कैल्शियम की मात्रा जो है वो पर्याप्त होती है। कैल्शियम की मात्रा बिल्कुल प्रचुर मात्रा में दांतों में होती है। अब सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन ने 27 अप्रैल 2006 को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक नया बाल वृद्धि स्तर प्रस्तुत किया था। इसी के अनुसार हम आपको अध्ययन करा रहे हैं। आइए अब बात करते हैं शरीर को प्रभावित करने वाले कारक जो हैं वो कौन-कौन से हैं, इनसे हम आपको परिचित कराते हैं। तो सबसे पहला आप देख रहे हैं वंशानुगत। वंशानुगत में बच्चे के शरीर पर प्रभाव जो पड़ता है वो उसके रंग पर पड़ता है, जैसे उसका पिता या माता या फिर अन्य सदस्य, परिवार के जो अन्य सदस्य होते हैं उन्हीं के अनुसार उसका रंग होता है, उनका रूप भी इसी के अनुसार होता है। और कद, ये तीन चीज़ जो है रंग, रूप और कद, ये वंशानुगत होता है। आगे बात करते हैं भौतिक वातावरण की। किसकी? भौतिक वातावरण। तो आपको बता दें कि भौतिक वातावरण जो है ये भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारक है शारीरिक विकास को प्रभावित करने में। हवा यदि जहाँ का अच्छा रहा तो वहाँ पर जो विकास जो है वो अच्छा होगा। पानी पर भी इसका असर पड़ता है कि पानी जो है वो किस प्रकार का है। साथ ही साथ रोशनी की भी ज़रूरत होती है बच्चे के शारीरिक विकास में। अब आइए बात कर लेते हैं आहार की। तो आहार की बात करें तो इसमें आयु और लिंग के अनुसार पौष्टिक तत्व मिलना बहुत ही आवश्यक है। आयु और लिंग के अनुसार यदि आप पौष्टिक तत्व उपलब्ध कराते हैं शिशु को तो क्या होगा, तो शारीरिक विकास को प्रभावित करने की संभावना जो है वो कम हो जाएगी। अब आगे जो है रोग पर बात कर लेते हैं। तो रोग की बात करें तो इसमें शारीरिक गति जो है रुक जाती है। ये तो होगा ही, लाजमी है कि रोग यदि किसी को ग्रसित करता है तो शारीरिक विकास जरूर रुक रुकेगा, शारीरिक विकास की गति जो है वो बिल्कुल धीमी हो जाएगी। और इसके बचाव हेतु आपको टीका वगैरह का जरूरी तो होता ही है, साथ ही साथ संतुलित भोजन इसके लिए बहुत ही लाभदायक होता है। संतुलित भोजन इसके लिए काफ़ी लाभदायक होता है। किसके लिए? रोग से बचाव के लिए। अब सबसे लास्ट की बात करें तो क्या है? अंतःस्रावी ग्रंथियाँ। तो आपको बता दें कि अंतःस्रावी ग्रंथियाँ में से जो है वो हार्मोन निकलने के चलते जो है शरीर में प्रभाव पड़ता है और शारीरिक विकास जो है वो रुक जाता है। आइए अब जानते हैं कि लड़खड़ा कर चलने वाले शिशुओं का विकास जो है वो किस प्रकार होना चाहिए। यदि विकास में अवरुद्धता है तो उसको कैसे दूर किया जाए। तो सबसे पहला है क्रियात्मक विकास। क्रियात्मक विकास कहें तो एक्सरसाइज, जिसे आप आसान भाषा में समझ सकते हैं। अभी एक्सरसाइज के द्वारा जो है आप किस तरह से इस कमी को दूर कर सकते हैं, लड़खड़ा कर चलने वाली कमी को। तो सबसे पहला जो है वो है फुटबॉल को पकड़ाना। फुटबॉल की सहायता से उसको पकड़ा करके उससे उठवाया जाए और अन्य क्रियाएं करवाया जाए तो इससे ये लाभ हो सकता है। और उससे पहले हम आपको बता दें कि 24 से 30 मंथ के बच्चों के लिए ये आवश्यक है। कितने? 24 से 30 मंथ। 24 मंथ कहें तो दो वर्ष और 30 मंथ कहें तो ढाई वर्ष। तो इनके लिए ये काफ़ी आवश्यक है। और दूसरा, क्षण भर के लिए पैर पर खड़ा होना, उसे आप पैर पर खड़ा खड़ा करवाने की कोशिश कीजिएगा तो इससे भी बहुत सारा विकास होगा कुछ देर के लिए। अब आगे चलते हैं और बात कर लेते हैं संवेदनात्मक विकास की, कि संवेदनात्मक विकास को आप किस तरह से उसमें उसको ढालते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दें कि कपड़ों से खेलना, उसे आप कपड़ा दे दीजिए, उससे खेलने को कहिए। दूसरी बात करें तो ब्रश करना, तेजी ध्वनि में उसके साथ आप बात कर सकते हैं, उसको ब्रश करवा करके और अन्य भी चीज़ों के साथ उसके संवेदनात्मक विकास को आप डेवलप कर सकते हैं। और आगे बात करते हैं भाषागत विकास की। तो भाषागत विकास में आप किस तरह से बच्चे को विकसित कर सकते हैं, तो आपको बता दें कि गिनती करा करके बहुत सारा जो लक्षण है, जैसे कि आप अभी आपको फ़िलहाल में कहें तो बाय बाय, ये बहुत ही प्रचलित है। इस तरह की भाषाओं को सिखा करके और अन्य घर के नाम जो होते हैं सदस्य के, उन सब नामों को याद करवा करके आप क्या कर सकते हैं, भाषागत विकास का डेवलपमेंट कर सकते हैं बच्चों में। अब ज्ञानात्मक विकास की बात करें तो ज्ञानात्मक विकास में आप चित्र दिखा करके कर सकते हैं। चित्र, किसी का चित्र आप दिखा देंगे और पूछेंगे कि ये किसका चित्र है। और दूसरे एग्जाम्पल की बात करें तो आप खिलौनों को कहीं छुपा देंगे और उसे ढूँढने, उससे ढूंढवाने का प्रयास करेंगे। तो इसी तरीके से आप क्या कर सकते हैं, ज्ञानात्मक विकास में वृद्धि करवा सकते हैं। तो जैसे जैसे आपको बता दें कि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है ये विकास का सिलसिला बढ़ चढ़कर होने लगती है। जैसे जैसे बच्चों का उम्र बढ़ता है और विकास जो है वो उस तरह से अधिक होने लगता है। और ख़ास करके किशोरावस्था में जो है सबसे अधिक शारीरिक विकास होता है। किस अवस्था में? किशोरावस्था में सबसे अधिक शारीरिक विकास होता है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे बुद्धि को प्रभावित करने वाले कारक एवं उनके तत्वों के बारे में। फिलहाल आपको इतना ही कहना चाहेंगे, वीडियो यदि अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन के माध्यम से आप ज़रूर बताइएगा कि ये क्लास आपको कैसा लगा। साथ ही साथ LGR Study को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारे मोबाइल ऐप को इंस्टॉल कर लीजिएगा, जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, जहां से आप बहुत सारा नोट प्राप्त कर सकते हैं, साथ ही साथ Online Test दे सकते हैं। Thank you.